आपका नाम क्या है?
परम साकला।
तो दोस्तों, मेरे बैकग्राउंड में आप जो फ़ील्ड देख रहे हो, यहाँ पे अप्रॉक्स 2500 मिलिया दुबिया के प्लांट्स अभी लगने जा रहे हैं। और हम हैं अभी जस्ट जलगांव डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पे जलगांव से जब आप निकलते हो तो पाचोरा हाईवे जो पड़ता है, पाचोरा हाईवे पे ये गाँव पड़ता है मसावत के पास। गाँव का नाम है जलके। तो यहाँ पे 2500 कुल मिलिया दुबिया का पौधा प्लांटेशन होने जा रहा है। अभी आप देख पा रहे हो, पूरा Dripirrigation के साथ यहाँ पे मतलब के फर्टिगेशन और वाटरिंग के लिए Dripirrigation का यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। और जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर नए हैं, वो कृपया अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। ये कुल 2500 पेड़ है जो अभी यहाँ पे प्लांटेशन हो गए। तो दोस्तों देखिए, <clears throat> मिलिया दुबिया की जो खेती होती है, ये बहुत कम से कम एफर्ट्स में, कम से कम पैसे में और कम से कम इन्वेस्टमेंट के साथ साथ आप कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा उपज इसमें ले सकते हो। तो आप देख पा रहे हो, आज हम प्लांटेशन के ऊपर बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे इरिगेशन को लेके और हमें ड्रिप के बेनिफिट्स क्या क्या है। तो यही वीडियो नेक्स्ट टाइम मैं आपके लिए प्लांटेशन के नॉलेज के ऊपर लेके आऊँगा। फ़िलहाल आप ये समझिए, यहाँ पे ये जो वाइट वाइट मार्किंग किया हुआ है, यहाँ पे हर मार्किंग पर एक एक मिलिया दुबिया का पौधा लगेगा। और ये जो लोकेशन है, ये जलगांव डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। जलगांव से जब आप पाचोरा रोड पे जाते हो तो आगे वावड़दा बोल के एक विलेज पड़ता है और वहाँ से कुल दो या तीन किलोमीटर पर ये फार्म है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो लेटरल डाला हुआ है, ये 16 एम mm का है और ये जो ड्रिपर है, अप्रॉक्स 16 लीटर पर हावर्स इसका डिस्चार्ज है। तो इसमें आप ये देख सकते हो, इसमें सबलाइन डाला हुआ है, ये सबलाइन है दो इंच वाला। और सबलाइन डालने का मीनिंग ये है कि इसके अंदर देखिए क्या होता है जैसे फ्लड इरिगेशन जो होता है और Dripirrigation होता है, इसके अंदर अंतर क्या है मैं आपको पहले समझा देता हूँ। फ्लड इरिगेशन में क्या है, एग्जांपल मान के चलिए यहाँ से लेके तो लास्ट एंडिंग तक अगर इस एरिया में एग्जांपल मान के चलते दस दस फीट पे एक एक पेड़ लगा है और अगर एक पेड़ की ज़रूरत हमारे एक हफ्ता के अंदर मतलब आठ दिन के अंदर अगर एक पेड़ में हमें दस लीटर पानी अप्लाई करना है तो 10 पेड़ों में 100 लीटर पानी हमें अप्लाई करना है। अभी एग्जांपल अगर मान लो 10-10 फीट पे एक पेड़ है तो 10 पेड़ की दूरी होगी अप्रॉक्स 100 फीट। और 100 फीट में आप अगर फ्लड इरिगेशन करते हो तो कम से कम 40 मिनट टाइम लगेगा खुला पानी छोड़ने के बाद 100 फीट पहुँचने में। तो देखिए मिनिमम अगर पाँच एच का अगर आपका मोटर होगा, पाँच एच का अगर मोटर का आप कैलकुलेशन करो तो पर मिनट में अप्रॉक्स ढाई सौ से पौने तीन सौ लीटर, तीन सौ लीटर तक का डिस्चार्ज देता है, बोरवेल का हो, कुएँ का हो, कोई भी हो। तो एवरेजन आप मान के चलिए न्यूनतम अगर आप एक मिनट में 200 लीटर का डिस्चार्ज पकड़ते हैं तो एक मिनट में 200 लीटर का जो डिस्चार्ज है तो 40 मिनट में कम से कम 8000 लीटर पानी आपने या इस फ़ील्ड इस एरिया में वेस्ट कर दिया और सबसे मस्ट 40 मिनट भी आपका वेस्ट हुआ है। तो वहीं पे आप अगर Dripirrigation का सहारा लेते हो तो आपको बेनिफिट ये रहेगा कि एक एक जो ड्रिपर है, अगर आप एक घंटा चलाते हो तो 16 लीटर लीटर का डिस्चार्ज दे रहा है। आप आपकी सुविधा के हिसाब से पेड़ को या फिर फ़सल को कैलकुलेशन करके एक सिंगल या डबल ड्रिपर लगा सकते हो। तो सिंपल थिंग है, दस लीटर अगर एक पेड़ में पानी देना है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक पंद्रह से बीस मिनट ये मोटर चलाना होगा। पंद्रह से बीस मिनट में आपके आपके सारे लाइन में दस पेड़ों को पानी चला जाता है। तो ये एडवांटेज है। मतलब सौ लीटर पानी के लिए आपने आठ हज़ार लीटर पानी दे दिया और आठ हज़ार लीटर पानी का कैलकुलेशन सात हज़ार नौ सौ लीटर पानी आपका टोटल वेस्ट हो गया, जिसके साथ आपके खेती के ऊपर जो नेचुरल ह्यूमस इंजाइम जो सुपीकता होती है, जिसको हम बोलते हैं कि ज़मीन अभी हमारी ज़िंदा है। जैसे आप जो फ्लड इरीगेशन करते हो तो इसमें क्या होता है, सारे ज़मीन के जो भी ऊपरी हिस्से में जो जीवन सत्व होते हैं, जो फ़सल को चाहिए, सारे बह के खेतों के बॉर्डर पर निकल जाते हैं। तो इसमें आपको क्या है कि आप अगर किसी भी फ़सल में Dripirrigation करते हो तो कम से कम बीस परसेंट आपको मुनाफा खाली Dripirrigation की वजह से होता है। तो दोस्तों, आपने हंड्रेड परसेंट कोई भी फ़सल आप करिए, Dripirrigation का आप इस्तेमाल कर सकते हो। आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ, स्टेट वाइज जैसे हमारे महाराष्ट्र में फिफ्टी परसेंट सब्सिडी चल रहा है ड्रिप को लेके। आप अगर एमपी में जाओगे तो फिफ्टी परसेंट है, गुजरात में फिफ्टी परसेंट है, सबसे यूनिक राजस्थान में अप्रॉक्स सत्तर परसेंट समथिंग चल रहा है। और आप अगर बिहार से हो तो क्या ही बात है, बिहार में नब्बे परसेंट सब्सिडी चल रहा है Dripirrigation को लेके। ये चीज़ अलग है कि बिहार के जो भी, मेरा खुद का एक्सपीरियंस शेयर करूँगा, हमने पटना में मैंगो प्लांटेशन किया हुआ है। पटना में जैसे कि आरा तहसील पड़ता है, आरा के पास पड़ता है एक विलेज, उस विलेज का नाम है, उस विलेज का नाम है परमानपुर, जो कि पीरो के पास पड़ता है परमानपुर। वहाँ के एस सी पी शिवजी तिवारी जी है। तो इन्होंने अपनी लाइफ में काफ़ी सारा टाइम देश की सेवा सेवा करी हुई है। तो इन जैसे लोगों को तक वहाँ के डीलर ने 90 प्रतिशत सब्सिडी होने के बाद भी अप्रॉक्स 110 से 120 परसेंट उनसे पेमेंट उन्होंने लिया। तो क्या है कि हमारे अंदर भी नॉलेज होना चाहिए कि हमारे स्टेट के अंदर कितना सब्सिडी हमारे लिए चल रहा है और हमने कितना बिल आने पर कितना पैसा देना चाहिए, ये है। तो देखिए ये महाशय आ चुके हैं। और बेटा आपका नाम क्या है?
साकला।
क्या है?
हरम साकला।
साकला, ये है मिस्टर साकला जी और ये है उनके फादर। पूरा परिवार यहाँ पे आया हुआ है। मिलिया दुबे की खेती अभी स्टार्ट हो रही है तो सारे प्लांट्स अनलोडिंग हो रहे हैं। तो अभी ये साकला जी यहाँ पे पधारे हुए हैं, जिनके फार्म पे ये लगने जा रहा है। साकला मतलब ये जैन में आते हैं, ये जैन साहब यहाँ पे आए हुए हैं, यहाँ पे प्लांटेशन होने जा रहा है। तो हाँ, बात करते हैं सब्सिडी को। तो दोस्तों ये डीलर्स वगैरह क्या होते हैं, अगर मान लो आपको नॉलेज नहीं है, सबसे मेन चीज़ ये बोलना चाहूँगा, इंडिया अगर आज आगे बढ़ रहा है तो किसान के ऊपर बढ़ रहा है, बट किसान को इसका कोई भी बेनिफिट हो नहीं रहा है। मतलब किसान को नॉलेज ना होने के कारण इसमें सारी लूट मची हुई है। मतलब किसान क्या करता है, ब्लाइंडली पेमेंट दे देता है, सारी दस्तावेज दे देता है, सिग्नेचर कर देता है, बट डीलर उसमें जो शतरंज के का रोल अदा करता है वो मतलब किसान को पता चलने नहीं देता है कि प्रॉफिट कितना है, लॉस कितना है, बिल कितना है, कुछ भी बताता नहीं है। और सबसे ज़्यादा डीलर ही मुनाफा कमाता है। अभी इस वीडियो को जो ड्रिप के डीलर हो गए, देखना आप दबा के डिसलाइक करेंगे, इस बात को मैंने लिख किया है। तो तो जो भी किसान भाई है इस वीडियो को बिल्कुल लाइक करें, क्योंकि ये आपके नॉलेज के अकॉर्डिंग ये, ये वीडियो बनाई जा रही है। तो जैसे आप अगर बिहार से तो नब्बे परसेंट सब्सिडी है। एग्जाम्पल अगर एक लाख रुपए बिल अगर आपका है तो आपको नब्बे हज़ार आपको छूट आएगी, आपको इसमें दस हज़ार ही पेड करना है। दूसरी चीज़, आप अगर तेलंगाना स्टेट से हो तो भाई साहब आप नसीब लेकर तेलंगाना में आपने जन्म लिया है किसानी में, तो सिचुएशन है कि तेलंगाना में आपको ज़्यादा से ज़्यादा बीस से पचास रुपए के जेरोक्स लगेंगे पेपर के, क्योंकि तेलंगाना स्टेट में हंड्रेड परसेंट ड्रिप को सब्सिडी चल रहा है। लेकिन दुर्भाग्यवश एक बात कहना चाहूँगा, जिन स्टेटों के अंदर ज़्यादा सब्सिडी है वहाँ के लोग इस नॉलेज को समझने में असमर्थ है। या आप हमसे पूछिए, जब हम फिफ्टी परसेंट पेमेंट देकर जब इसको हायर करते हैं तो हमें तकलीफ़ होती है कि भाई हमें ज़्यादा सब्सिडी पर क्यों मुहैया नहीं किया कराया जा रहा है हमारी स्टेट गवर्नमेंट से। तो जो भी किसान भाई बिहार के, पटना के वगैरह या फिर राजस्थान के हैं, उनसे मैं एक अनुरोध करूंगा कि आप ड्रिप बिल्कुल लगाएं, क्योंकि आपको सब्सिडी का सपोर्ट मिल रहा है, गवर्नमेंट आपको कोऑपरेट कर रहा है आपके स्टेट का। तो आपने किसानी के अंदर बिल्कुल आगे बढ़ना चाहिए और नए नए तौर तरीके से अपने खेती में सपोर्ट लेके आगे इनकम जनरेट करना चाहिए। और एक चीज़ बोलना चाहूँगा फ्रेंड्स, जैसे ड्रिप इरिगेशन मस्ट होता है, उस तरह होता है फर्टिगेशन। तो फर्टिगेशन में क्या होता है, ड्रिप के थ्रू अभी मान लो आप अगर बड़े किसान हो तो आप इसमें जैसे कि फर्टिगेशन करने के लिए फर्टिलाइज़र टैंक आता है, वो आप डाल सकते हो, लगवा सकते हो। फर्टिलाइज़र टैंक से क्या होगा कि इसमें आप खाद वगैरह देने का जो सिस्टम है, आपको लेबर नहीं लगेगा और आप पूरे खेतों में एक सिंगल डे में आप फर्टिगेशन या दो से तीन घंटे में आप फर्टिगेशन दे सकते हो। दूसरा, आपके पास अगर मान लो चार से पाँच अगर एकड़ ज़मीन है तो आपके पास फिर भी दो ऑप्शन बच जाते हैं। एक होता है वेंचुरी। वेंचुरी अगर आप लगवाओगे तो वेंचुरी लगवाने के बाद इसमें आप फर्टिगेशन दे सकते हो। उससे भी आगे बढ़ के अगर मान लो आपके पास पाइपलाइन अगर ज़्यादा दूर से है, जैसे मान लो 500 मीटर एक, एक किलोमीटर समथिंग का एरिया है, तो आप वेंचुरी नहीं लगा लगा पाओगे। तो आपको उस टाइम क्या करना पड़ता है, एग्जांपल बताऊंगा। जैसे उस एरिया से लेके तो इस एरिया तक यहाँ पे प्लांटेशन कर रहे हैं। तो कहने का मतलब ये, मैं अभी आपको जो एग्जांपल बता रहा हूँ एक समझाने के लिए एक एग्जांपल है, आप समझ पा रहे हो। अभी यहाँ पे फ्लैश वॉल दिया है। अगर इस पाइपलाइन के अंदर अगर कुछ कूड़ा कचरा वगैरह अगर आता है तो आपको ये जो है इसको खोल देना है। अभी सिंपल थिंग है, अगर इसमें ज़्यादा मोटा कचरा होगा तो यहाँ से पानी के ज़रिए बाहर निकल जाएगा। बट अभी जैसे वो निकल जाता है, इसको वापस से लगा देना है। लगाने के बाद फिर से इसमें वाटरिंग दे सकते हो। तो मैं अभी आपको ये जो लोकेशन बता रहा हूँ, आप इस लोकेशन को कैलकुलेशन करिए। अगर पानी इधर से जाता है ड्रिप के अंदर, जैसे पानी उस साइड से आ रहा है, तो उधर क्या है कि एक टेकअप लगाना पड़ता है, मतलब यहाँ पे टेकअप लगेगा, ये इस साइड नहीं लगेगा, जहाँ से पानी इंटर हो रहा है इस Dripirrigation के खेत में वहाँ पे लगेगा। बट वो ज़्यादा दूर होने की वजह से मैं आपको एग्जाम्पल के लिए यहाँ से बता रहा हूँ। यहाँ पे एक टेकअप लगेगा, उससे एक पाइप बाहर निकलेगा, जैसे मोटर का प्रेशर इस साइड से आएगा तो जो अपना स्प्रे पंप होता है बैटरी वाला, उसके ज़रिए हम इसमें दवाई छोड़ सकते हैं और वो दवाई जो है पूरे खेत में Dripirrigation से फैल के पूरे खेतों में बड़े आराम से चला जाता है। तो दोस्तों, आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो इस नॉलेज भरी वीडियो को आप दबा के शेयर करिए, लाइक करिए और कमेंट बिल्कुल करना ना भूलें।